विदेश नीति में भारत के strategic autonomy की बात बड़ी जोर शोर से की जाती है। strategic autonomy इसका मतलब भारत की जो विदेश नीति है उसके अनुसार हम किसी भी गुट का हिस्सा नहीं है, ना हम अमेरिका की तरफ झुके हुए हैं, ना हम रशिया या उनके मित्र राष्ट्र की तरफ झुके हुए हैं। अब ये strategic autonomy का एक मामला रशिया और यूक्रेन इनके बीच में जो संघर्ष हो रहा है उसके बद, उस, उस सारे परिप्रेक्ष्य में भी जो है पिछले कुछ सालों में वहां पे देखा गया। जब रशिया और यूक्रेन का युद्ध हुआ तो अमेरिका और यूरोपियन राष्ट्र उन्होंने एक तरीके से भारत के ऊपर दबाव डाला कि रशिया के ऊपर economic sanctions, जो आर्थिक निर्बंध अमेरिका और उनके मित्र राष्ट्रों द्वारा लगाए गए, उसका हिस्सा भारत भी बने और उसका ही एक पार्ट बोलकर रशिया से कोई भी ऑयल से संबंधित खरीदारी भारत ना करे। लेकिन strategic autonomy का हिस्सा मानकर भारत ने अपने हित को सर्वतोपरि वहां पर ध्यान में रखा और इसकी वजह से ही अमेरिका और उनके मित्र राष्ट्रों का दबाव होते हुए भी भारत ने रशिया से पीओएल यानी पेट्रोलियम ऑयल और ल्यूब्रिकेंट्स कम कीमत में उनसे खरीदा, जिसका फायदा भारतीय अर्थव्यवस्था को पिछले कुछ महीनों में हुआ हुआ हमें स्पष्ट तरीके से दिखाई देता है। यानी एक तरीके से हमने अमेरिका के गुट में जाने से अमेरिका के दबाव को जो है एक तरीके से नकारते हुए रशिया के फेवर में कुछ डिसीजन हमने लिए। ये जब एक तरफ हो रहा है तब दूसरी तरफ अब भारत का हित देखते हुए भारत और एक निर्णय लेते जा रहा है। The Independent Kiev, ये जो एक न्यूज़पेपर है, उस न्यूज़पेपर में एक खबर छपी है और अगर वो खबर सच है तो सचमुच में strategic autonomy का दूसरा एंगल russia Ukraine war के संबंध में, यानी ही यूक्रेन के फेवर में भारत एक निर्णय लेते लेने जा रहा है, लेकिन उसका फायदा भारतीय अर्थव्यवस्था का ही होने वाला है। क्या वो निर्णय है? इस तरह की बात वहां पे आ रही है कि यूक्रेन को artleery शेल्स यानी अलग-अलग तरह का जो गोला बारूद है वो सपोर्ट करने में पिछले दो सालों में अमेरिका ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। अब अमेरिका के कांग्रेस ने एक तरीके से यूक्रेन को बहुत ज्यादा पैमाने पर जो एक तरीके से गोला बारूद है, उसके साथ ही जो अलग-अलग तरह के मिलिट्री इक्विपमेंट्स है उसके संबंध में आर्थिक मदद देने के लिए कुछ रिस्ट्रिक्शंस वहां पे लगाए हुए हैं। इसका ही मतलब अब यूक्रेन को अमेरिका से बहुत ज्यादा पैमाने पर रशिया के खिलाफ लड़ने के लिए गोला बारूद वहां पे प्राप्त नहीं होने वाला है, artleery शेल्स वहां पे प्राप्त नहीं होने वाले हैं। तो फिर अब ये जिम्मा किसी ना किसी को लेना होगा।
तो यूरोपियन राष्ट्रों में Germany जो भविष्य में एक तरीके से यूरोपियन सुपर पावर बोलकर इमर्ज होना चाहता है, तो Germany इसमें पहल ले रहा है और Germany आने वाले दिनों में Ukraine को ये गोला बारूद, ये अलग-अलग तरह के artleery शेल्स Russia के खिलाफ लड़ने के लिए Ukraine को वहां पर प्रदान करेगा। अब Germany को अगर ये artleery शेल्स प्रदान करने हैं तो उसके लिए Germany भारत से ये artleery शेल्स, ये गोला बारूद भारत से वहां पे खरीदने वाला है और उसके बदले में भारत को वो जो है पैसा वहां पे देगा। अब ये सारा मामला अगर डायरेक्टली भारत इस सारे पिक्चर में वहां पे आता है तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसको कई सवालों के वहां पे जो है उत्तर वहां पे देने होंगे, लेकिन वो भारत को जो है इस सिचुएशन में वहां पे नहीं डालना चाहता है। इसकी वजह से भारत Germany को artleery शेल्स, ये गोला बारूद वहां पर बेचेगा, जिसका फायदा Ukraine को Russia के खिलाफ लड़ने के लिए वहां पे होगा। लेकिन ये सारा मामला, ये सारा व्यवहार मध्यस्थों के माध्यम से, intermediaries के माध्यम से होने वाला है। यानी Germany भारत से 155 mm गन्स के लिए जो artleery शेल्स है वो वहां पे खरीदेगा इंटरमीडियरी के माध्यम से, उसके बदले में भारत को पैसा मिलेगा और ये artleery शेल्स Ukraine को प्रदान करके Ukraine Russia के खिलाफ अपना युद्ध, अपना संघर्ष वैसे ही जारी रखेगा। इस सारे सिचुएशन में एक वक्त भारत ने जो है, हमें लगता था कि जो है Russia की तरफ से हमारा जो है पलड़ा वहां पर भारी किया, तो दूसरी तरफ अब भारत ने Ukraine की तरफ जो है इस तरह का निर्णय लेते हुए खुद का, जिसे हम कहते हैं कि खुद का हित, खुद का स्वार्थ वहां पर साध्य करने की कोशिश की। इसी को तो strategic autonomy कहते हैं। सो russia Ukraine युद्ध में भी कभी Russia के फेवर में तो कभी Ukraine के फेवर में भारत ने निर्णय लेते हुए इस सारे सिचुएशन में भारत का फायदा कैसा होगा यही देखने की कोशिश की और इस घटना के माध्यम से, द Independent Kiev के इस न्यूज के माध्यम से ये बात और स्पष्ट होते जा रही है। इसी को तो हम कहते हैं strategic autonomy. जय हिंद।